नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN SAMMAAN के मंच पे। तो हम लोग EPFO 2023 को जो है टारगेट करते हुए यहाँ पे टेस्ट सीरीज देख रहे थे और यहाँ पे जो हम लोग अभी टेस्ट देख रहे हैं ये आपको dhyeya IAS से देख रहे हैं। इसका आज हम लोग टेस्ट नंबर सेवन देखेंगे। तो अभी तक हम लोग टेस्ट नंबर जो है वन से लेके और टेस्ट नंबर सिक्स तक कंप्लीट कर लिए हैं। इसके अलावा टेस्ट नंबर जो सिक्स है इसमें जो है इसको हम लोग पार्ट वन और पार्ट टू में करके देखे हैं। वजह ये रहा कि इसमें जो है प्रक्स आपका मैथमेटिक्स का साठ क्वेश्चन शामिल किया गया था। तो ऐसे में मैं यदि एक एक क्वेश्चन को डिटेल में डिस्कशन करूं तो टाइम जो है ज़्यादा लगता ही, तो ऐसे में इसका मैं पार्ट वन और पार्ट टू बना दूंगा, तो इसे भी आप जाके ज़रूर देखेंगे। तो जो लोग भी टेस्ट नहीं देखे हैं वो लोग टेस्ट नंबर वन से लेके और टेस्ट नंबर सिक्स तक जाके देख लेंगे। बाकी पीडीएफ वगैरह के लिए आप लोग जो है टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेंगे, ठीक है। तो TELEGRAM- टेलीग्राम ग्रुप आप ज्वाइन करेंगे, यहाँ पे आपको पीडीएफ मिल जाएगा। और ये जो पीडीएफ है अभी मेरे सामने जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, तो ये यहाँ पे केवल क्वेश्चन अवेलेबल है। तो आप लोग बोलेंगे तो एज it is मैं यदि आज वीडियो बना रहा हूँ तो आज ही आपको जो है ये अवेलेबल करा दूंगा, लेकिन मेरे पास थोड़ा टाइम लग जा रहा है पीडीएफ आने में। तो जैसे ही पीडीएफ मेरे को आ रहा है तैसे मैं आपको, आपको अपडेट कर दे रहा हूँ, ठीक है। और मैं आपको चाहता हूँ कि आपको अच्छा पीडीएफ मिले ताकि आप वहाँ पर डिटेल डिस्कशन देख सकें। और पीडीएफ जो आपको अपलोड किया जाता है वो English as well as Hindi में होता है और दोनों में जो है उसका डिस्कशन जो है डिटेल डिस्कशन भी अवेलेबल है। बाकी हम यहाँ डिटेल डिस्कशन देखते ही हैं, ठीक है। तो ये सब जो है हम लोग इसके लिए देख रहे हैं। बाकी जो है हम लोग यहाँ पे अगर ईपीएफओ के लिए लेके बात करें तो आप लोग प्लेलिस्ट में चले जाएंगे। यहाँ पे एक जो है प्लेलिस्ट बना हुआ है EPFO 2023 करके। यहाँ पे जैसे आप जाएंगे तो प्लेलिस्ट में आपको ईपीएफओ से रिलेटेड वीडियो दिख जाएंगे। इसमें जो है बहुत सारे टॉपिक से रिलेटेड जो जनरली हम लोग ध्यान नहीं देते हैं, जैसे इंडस्ट्रियल रिलेशन हो गया, लेबर लॉज हो गया, सोशल सिक्योरिटी को लेके होगा, तो आपको एमसीक्यू कराया गया है। इसके अलावा यहाँ पे हम पीवाईक्यू भी देखे हैं जो अभी आपका प्रीवियस ईयर में हुआ था, तो एज it is जो है बिल्कुल डिटेल में डिस्कशन उसका देखा गया, तो वो भी जाके आप देख सकते हैं। इसके अलावा अगर बात करें तो हम लोग सेक्शन वाइज पीवाईक्यू देखने वाले हैं, जिसमें एक सेक्शन हम कंप्लीट कर लिए हैं, ठीक है। बाकी हिस्ट्री से आज तक कितने क्वेश्चन बने हैं, ठीक है, पॉलिटी से कितने बने हैं, सारा मैं सेक्शन वाइज आपको प्रोवाइड करा दूंगा। इसके अलावा आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं कि आप जो है क्या चाहते हैं EPFO 2023 के लिए। बाकी जो है कुछ लोग कमेंट किए हैं कि रिवीजन करा देने के लिए सब्जेक्ट वाइज, तो मैं प्रयास करूंगा कि आपके एग्जाम से पहले जो है मैं रिवीजन आपको करा दूँ। वो सब लेक्चर जो है थोड़ा सा लंबा होगा, ठीक है। अभी आप टेस्ट देते रहे, जहाँ से आप पढ़ रहे थे पढ़ते रहे, रिवीजन करते रहे, ठीक है। टेस्ट जरूर देंगे, मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ टेस्ट क्यों इंपॉर्टेंट है EPFO 2023 के लिए। और वजह ये है आपके सामने यहाँ पे दिख रहा है, ये टाइम आपका दो घंटा, क्वेश्चन कितना एक सौ बीस, यानी एक सौ बीस मिनट और एक सौ बीस क्वेश्चन। ऐसे में यदि आप टाइम मैनेज नहीं किए और आपको पता है कि ओ एम आर सीट मिलता है, इसमें ऑफलाइन पेपर है, तो अगर टाइम आप मैनेज अच्छे से नहीं कर पा रहे हैं तो आपको प्रॉब्लम जो है हो सकती है।
बाकी जो है कुछ लोगों का कमेंट था कि टेस्ट जो है चलते रहना चाहिए, तो बिल्कुल टेस्ट चलते रहेगा। टेस्ट जो है रोज़ आपको सुबह जो है छः पंद्रह में अपलोड हो जाया करेगा, तो डेली आप सुबह सुबह जो है देख सकते हैं, सुबह से लेकर रात तक, ठीक है। इसके अलावा किन्हीं का कमेंट था, मैं देख रहा था, अकाउंटिंग और जो है लेबर लॉज एमसीक्यू जो है लाने के लिए, तो हम अकाउंटिंग और लेबर लॉज का एमसीक्यू यहाँ पे कराए हैं, बाकी और भी आपको एमसीक्यू करा देंगे, ठीक है। बाकी जो पीडीएफ वगैरह हम दे रहे हैं, आप लोग पीडीएफ के लिए कमेंट कर रहे हैं, तो पीडीएफ तो आपको अपलोड होगा ही, और पहले भी अपलोड हुआ है, अभी भी आपको पीडीएफ अपलोड किया जाएगा, ठीक है। इसके अलावा मैं कमेंट एक बार देख लेता हूँ, बस एक मिनट आप सभी का, कि मैं उसका रिप्लाई जो है आप सभी को दे सकूँ, ठीक है। मॉक टेस्ट वगैरह भी देखेंगे, कुछ लोग का कमेंट है, ठीक है। फुल मॉक टेस्ट जल्दी देखेंगे, ठीक है। तो इसके बाद आपका फुल लेंथ टेस्ट का ही यहाँ पे मॉक टेस्ट है। इसके अलावा कुछ लोग का कमेंट यहाँ पे देख रहा था मैं, इंग्लिश में भी टेस्ट नहीं है, ठीक है। देखिए इंग्लिश में टेस्ट जो है जाके आप पीडीएफ देख लेंगे, वहाँ पे जो है सारा जो है इंग्लिश में भी अवेलेबल है अभी, ठीक है। तो अभी के लिए मैं बात कर रहा हूँ, और यदि पॉसिबल हो पाया तो मैं इंग्लिश में बनाऊँगा, लेकिन मैं इसका जो है श्योरिटी के साथ नहीं बोल सकता हूँ, ठीक है। लेकिन आप पीडीएफ जाके देख सकते हैं, ठीक है। टेलीग्राम पे पीडीएफ अवेलेबल है, आप लोग लिख रहे हैं पीडीएफ कहाँ अवेलेबल है, ठीक है। चलिए ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग ये टेस्ट नंबर इसका सेवन। इसके पैरेलल में इस चैनल पे आर ओ आर ओ से रिलेटेड भी टेस्ट वगैरह चल रहा है, ठीक है। तो आप लोग जाके वो भी सब देख सकते हैं। इसके अलावा एक जो है जो UPSC 2024 करना चाहते हैं या अभी BPSC 69 देने वाले हैं, ठीक है। इसके अलावा आपको अभी जो लोग यूपीपीसीएस जो है 2024 को टारगेट कर रहे हैं या कोई भी स्टेट पीसीएस, तो उन सभी को ध्यान में रखते एक फाउंडेशन बैच स्टार्ट किया गया है, वहाँ पे NCERT स्टार्ट किया गया है। तो मैं चाहता हूँ अधिक से अधिक लोग ऐड हो जाएँ। तो यहाँ पे अभी दो तीन दिन से वहाँ पे कक्षा जो है हम वहाँ पे क्लासेज जो है स्टॉप किया गया है, बाकी वहाँ पे दस लेक्चर अपलोड हो गया है। तो आप चाहें तो वहाँ पे ऐड हो सकते हैं, वहाँ पे आप मेंस आंसर राइटिंग करके और हमको जो है सबमिट कर सकते हैं। आपको नंबर प्रोवाइड कर दिया हूँ ऑलरेडी मैं, ठीक है। बाकी आपको स्टडी मटेरियल से रिलेटेड कुछ अगर यदि चाहिए तो आप लोग कमेंट कर देंगे, ठीक है। बाकी जो है मैं आपको जो है एक सोचा हूँ कि आपको जो है एक और टेस्ट मैं यहाँ प्रोवाइड करूँगा, ठीक है। एक टेस्ट मैं यहाँ पे करा रहा हूँ, एक टेस्ट मैं आपको यहाँ प्रोवाइड करूँगा और एक उसका टाइमिंग रखूँगा, ठीक है। और उसमें आप समय आपको टेस्ट दे दिया जाएगा ग्रुप में, और आप सभी क्या करेंगे सॉल्व करके और उसको जो है अपना ग्रुप में ही क्या करेंगे सबमिट कर देंगे, ठीक है। आप सबमिट करेंगे और आपको वहाँ पे फीडबैक फिर से मिल जाएगा। तो यानी मेरा कहने का मतलब है अब हम लोग एक टेस्ट नहीं, कोशिश करेंगे दो टेस्ट एक दिन में देखने का। एक टेस्ट तो मैं कराऊंगा, एक टेस्ट मैं आपको ग्रुप में अपलोड कर दूंगा। आप सभी क्या करेंगे वो टेस्ट को अटेम्प्ट करेंगे, ठीक है। ऐसे में आपका ज़्यादा प्रैक्टिस हो पाएगा, ठीक है। बाकी जो है जो भी पढ़ने वाले बच्चे हैं उनमें लेक्चर को जरूर शेयर कर देंगे। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ इसी लेक्चर को जहाँ से भी आपको अच्छा कंटेंट मिले, ठीक है, आप लेक्चर को जो है पढ़ने वाले बच्चे में जरूर शेयर कर दें। एक सीक्वेंस वाइज एक प्रॉपर वेल मैनर में अगर कहीं से आपसे काम हो रहा है और एक क्वालिटी कंटेंट आपको प्रोवाइड कराया जा रहा है तो आप जो है ज़रूर जाके क्या करेंगे शेयर कर देंगे, ठीक है, ताकि अधिक से अधिक बच्चे जो है लाभान्वित हो सके। इसके अलावा कोई फीडबैक कमेंट होगा तो आप ज़रूर कमेंट करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग टेस्ट नंबर सेवन। तो आप सभी जैसे हम बताते हैं कि एक से एक सब बीस नंबर तक नंबरिंग कर लें, ठीक है।
इसके अलावा अगर आप नंबरिंग नहीं करना चाहते हैं, आपके पास ओ एम आर सीट है तो ओ एम आर सीट ले लें, पैरेलली मेरे साथ अटेम्प्ट करते रहें, ठीक है। चलिए देखते हैं। पहला प्रश्न देखिए, यहाँ पे पूछा गया आपका सामूहिक सौदेबाजी का उद्देश्य क्या होता है, ठीक है। देखिए, नियोक्ताओं का लाभ बढ़ाना होता है, कर्मचारियों के लिए काम करने की स्थिति में सुधार करना, ठीक है। देखिए, सामूहिक सौदेबाजी का जनरली उद्देश्य क्या होता है कि जो भी कर्मचारी होते हैं उनके लिए काम करने की स्थिति में सुधार लाना, ठीक है। कर्मचारी जो है एक संगठित के रूप में जो है काम करते हैं, आपको पता है रोजगार में बहुत सारा नियम शर्तों का पालन करते हैं। तो ऐसे में जो है कर्मचारियों के लिए काम करने की स्थिति में सुधार करने के लिए आपको सामूहिक सौदेबाजी किया जाता है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, ठीक है। तो आपसे पूछा जाता यहाँ पे कलेक्टिव जो है आपको बार्गेनिंग, ठीक है। आगे देखिए, औद्योगिक अनुशासन क्या है, अगला प्रश्न है। ऑप्शन आप सभी को दिख रहा है, मेरे पैरेलल में आप लोग आंसर करते रहेंगे, ठीक है। औद्योगिक अनुशासन, देखिए पहला दिया है कर्मचारियों को उनकी गलतियों के लिए दंडित करने का प्रक्रिया है, एक कार्यस्थल में आदेश और अनुशासन बनाए रखने की प्रक्रिया है। औद्योगिक अनुशासन क्या है, जो भी कार्यस्थल है जहाँ कर्मचारी काम करते हैं तो कार्यस्थल में आदेश और अनुशासन बनाए रखने का एक प्रक्रिया है औद्योगिक अनुशासन। यानी आपको इंडस्ट्रियल डिसिप्लिन के बारे में पूछा जा रहा था। इसका पर्पस ये होता है कि आपको ऑर्डर और डिसिप्लिन को जो है वर्क पैलेस पे मेंटेन करना, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, क्वेश्चन नंबर तीन, हड़ताल और तालाबंदी में क्या अंतर है। ये क्वेश्चन हम लोग एक बार देख चुके थे, ठीक है, बाकी दोबारा देख लेते हैं। देखिए, हड़ताल तब होती है जब कर्मचारी काम करने के लिए मना कर देते हैं, जबकि तालाबंदी तब होती है जब प्रबंधक जो है कर्मचारियों को काम करने से मना कर देते हैं। दो कंडीशन है। हड़ताल कब होगा, जब कर्मचारी जो काम करने वाले लोग होंगे वो काम करने से मना कर देंगे तो हड़ताल हो जाएगा। तालाबंदी कब होगा आपका, जब प्रबंधक जो मैनेजमेंट है, ठीक है, वो कर्मचारियों को काम करने से मना कर दे, ठीक है, क्लियर है। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर चार, देखिए क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सी औद्योगिक विवादों के निपटारे की विधि नहीं है। औद्योगिक जो है यहाँ पे पूछा गया है कि विधि का निपटारे का जो है विधि कौन सा इसमें नहीं है, ठीक है। देखिए, पहला है सुलह है, मध्यस्थता, मुकदमेबाजी और सहयोग। देखिए, सहयोग का मतलब क्या होता है कि कोई भी सामान्य सा आपका टारगेट है उसके दिशा में मिलकर जो है काम करना, ठीक है। तो औद्योगिक विवाद जो है इसका निपटारे के लिए यहाँ पे जो है सहयोग नहीं होता है। सुलह हो सकता है, मध्यस्थता हो सकता है, आपका मुकदमेबाजी हो सकता है, ये सब तो निपटारे के लिए सहयोग यहाँ पे नहीं होगा, ठीक है। तो ऑप्शन क्या बनेगा यहाँ पे, डी, क्योंकि पूछा था कौन सा नहीं है। अगला प्रश्न देखिए, श्रम कल्याण जो है इसका मुख्य उद्देश्य क्या है।
ठीक है, लेबर जो है वेलफेयर का आपका ऑब्जेक्टिव पूछा जा रहा है, तो कर्मचारियों के लिए काम करने की स्थिति में सुधार करना। श्रम कल्याण का उद्देश्य क्या हो सकता है? जो भी कर्मचारी है उनके लिए काम करने की स्थिति में सुधार करना, ये तो सही होगा। कंपनी के मुनाफे को बढ़ाना, क्या इसके लिए श्रम कल्याण जो है बना है आपका लेबर वेलफेयर? ठीक है, बिल्कुल नहीं। ठीक है, आगे देखिए क्वेश्चन नंबर छः, निम्नलिखित में से कौन सा एक कारक नहीं है जो मजदूरी निर्धारित करता है? मजदूरी निर्धारित करने का कौन कौन सा कारक है पूछा जा रहा है। देखिए, नौकरी के लिए बाजार की मांग, कर्मचारी शिक्षा स्तर, कंपनी का मुनाफा, कर्मचारी प्रदर्शन। पूछ रहा है यहाँ पे मजदूरी निर्धारित करता है उसका कारक कौन सा नहीं है। तो देखिए कंपनी का मुनाफा जो है इसका कारक जो है नहीं है। ठीक है, तो छः का ऑप्शन सी हो जाएगा। कारक देखिए कॉजेज क्या होता है, फैक्टर क्या होता है आपका, मजदूरी निर्धारण जो है नहीं करता है। ठीक है, कंपनी का मुनाफा इससे जो है कोई इसका रिलेशन नहीं होता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा जो है आपका प्रदर्शन आधारित वेतन नुकसान है? प्रदर्शन आधारित वेतन नुकसान, ठीक है, देखिए तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन ए में देखते हैं, यह कर्मचारी की कड़ी मेहनत करने के लिए प्रेरित करता है, ऑप्शन ए। ऑप्शन दो देखिए, यह कर्मचारियों के बीच प्रतिस्पर्धा पैदा कर सकता है, यह कर्मचारी के प्रदर्शन के अनुचित मूल्यांकन का कारण बन सकता है, यह कर्मचारी को जो है कारोबार बढ़ा सकता है। तो देखिए यहाँ पे पूछा गया था प्रदर्शन आधारित वेतन का नुकसान, डिसएडवांटेज क्या है। ठीक है, तो डिसएडवांटेज आपका क्या हो सकता है, कर्मचारियों के प्रदर्शन के अनुचित मूल्यांकन का कारण ये बन सकता है, डिसएडवांटेज पूछा गया था। अगला देखिए प्रश्न आठ, प्रबंधक में जो है श्रमिकों की भागीदारी का प्राथमिक लाभ क्या है? प्रबंधक में श्रमिकों के भागीदारी का प्राथमिक लाभ, नौकरी की सुरक्षा में वृद्धि, काम करने की स्थिति में सुधार, तो बिल्कुल यही ऑप्शन सही हो जाएगा। श्रमिकों की भागीदारी का सबसे जो है प्राथमिक लक्ष्य क्या हो सकता है, काम करने की स्थिति में जो है सुधार लाया जाए। प्राइमरी बेनिफिट यहाँ पे पूछा जा रहा था वर्कर्स के लिए। ठीक है, अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा आपको औद्योगिक स्वास्थ्य और सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए एक नियोक्ता की जिम्मेवारी नहीं है? देखिए नियोक्ता की जिम्मेवारी कौन सी नहीं है औद्योगिक स्वास्थ्य और सुरक्षा के लिए, ये पूछा गया है। ठीक है, देखिए कर्मचारियों को सुरक्षात्मक उपकरण प्रदान करना, ये तो एक नियोक्ता का जिम्मेवारी होता ही है। रिस्पॉन्सिबिलिटी पूछा जा रहा है कि इसका एम्प्लॉयर का, जो आपको जॉब प्रोवाइड करता है एम्प्लॉयर, तो बिल्कुल उसका जो है ये लक्ष्य होना चाहिए कि जो भी कर्मचारी है उनको सुरक्षा हम दें, सुरक्षा उपकरण प्रोवाइड करें, एक सुरक्षित और स्वस्थ कार्य वातावरण बनाए रखें, ये भी इसका लक्ष्य होना चाहिए। कार्यस्थल में खतरे पे कर्मचारी को शिक्षित करना, देखिए आप अगर कंपनी में कोई काम किया होगा तो उसको पता होगा, जब भी जॉब पे भेजे जाने से पहले यदि आप काम करते हैं स्टील प्लांट में, पावर प्लांट में, कोल जहाँ पे आपको निकाला जाता है, तो ऐसे में जॉब में जाने से पहले कर्मचारियों को जो है शिक्षित किया जाता है, ट्रेनिंग दिया जाता है कि आपको ये ये जो है इक्विपमेंट लेके जाना है, ऐसे गतिविधि करना है, आपको नोज मास्क लेके जाना है, हेलमेट लेके जाना है, आपको ग्लव्स लेके जाना है, सारा चीज़ वहाँ पे सिखाया जाता है। फायर का ट्रेनिंग दिया जाता है, कहीं आग लग जाए तो वहाँ पे फायर मान लीजिए वहाँ पे।
कैसे वो फायर को कंट्रोल कर सकते हैं, तो ये सब चीज़ बताया जाता है। तो ये भी क्या है, सही है, तीनों ही सही है। कर्मचारियों को अपनी सुरक्षा के लिए जिम्मेदार बनाना, ठीक है। तो देखिए औद्योगिक जो है नियोक्ता की बात हो रही है, तो कर्मचारियों को अपनी सुरक्षा के लिए जिम्मेवार बनाना, ये जो है इसके टारगेट में आपको नहीं होगा, ठीक है। आगे देखिए, निम्न में से कौन सा सामान्य कार्यस्थल खतरा नहीं है? सामान्य कार्यस्थल पे जो कॉमन वर्क पैलेस होता है, ठीक है, कॉमन वर्क प्लेस पे जो है हजार्ड के बारे में पूछा जा रहा है। शोर जोखिम हो सकता है, ठीक है, एर्गोनॉमिक मुद्दे, धूप की कमी, रासायनिक जोखिम, ठीक है। तो देखिए धूप की कमी, जो इस सामान्य कार्यस्थल पे धूप की कमी जो है खतरा नहीं होगा, यहाँ पे सामान्य कार्यस्थल की बात हो रही है, ठीक है। सामान्य कार्यस्थल पे देखेंगे तो खतरों में शोर है आपका, ठीक है, शोर जोखिम हो सकता है, एग्रोनॉमिक जो है आपका मुद्दा हो सकता है, कोई रासायनिक जोखिम हो सकता है, ठीक है, ये सब चीज़ें हो सकती है। आगे देखते हैं प्रश्न नंबर ग्यारह, देखिए क्या पूछा गया है, मातृत्व लाभ अधिनियम के तहत एक महिला कर्मचारी को निम्नलिखित में से कौन सा लाभ प्रदान किया जाता है? ठीक है, आपको जो मैटरनिटी बेनिफिट दिया जाता है उसी के अंतर्गत पूछा जा रहा है। तो देखिए भुगतान छुट्टी, चिकित्सा बोनस और नर्सिंग ब्रेक, ठीक है, ये सारा चीज़ प्रोवाइड कराया जाता है। तो ऑप्शन क्या बनेगा, डी बन जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन जो है फैक्ट्री अधिनियम में उल्लिखित एक कर्मचारी के लिए अवकाश की सुविधा देता है? फैक्ट्री अधिनियम में कर्मचारियों के लिए अवकाश का सुविधा कौन देता है? आप सभी को पता है, मातृत्व अवकाश हो गया, आकस्मिक छुट्टी, वेतन सहित वार्षिक अवकाश, ठीक है, ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, जिनको लेक्चर मान लीजिए स्लो लग रहा है, ठीक है, वो लोग क्या करेंगे, यूट्यूब आपको ऑप्शन देता है one point two five, one point five, one point seven five या टू पॉइंट जीरो, मैक्सिमम आप टू पॉइंट जीरो करके देख सकते हैं, ठीक है। अच्छा, ये सब जो मैं आज तथ्य आपको बता रहा हूँ, इसको जो है आप एक बार एटलीस्ट रिपीट जरूर कर लेंगे, ठीक है। आप ऐसे में एग्जाम में इसको जो है लेके जो है जा सकते हैं, ठीक है। तो इसको एक बार एटलीस्ट ज़रूर आपको रिपीट करना है। जो भी तथ्यात्मक जो है जानकारी है, यानी जहाँ तथ्य जो है अधिक है और समझ जो है कम उसकी ज़रूरत है, तो आप एक दो बार रिपीट करेंगे, आपको याद हो जाएगा। प्रश्न जो है तेरह, प्रसूति अधिनियम में किस धारा के अंतर्गत निरीक्षक नियुक्त किया जाता है? ठीक है, किस धारा के अंतर्गत निरीक्षक नियुक्त किया जाता है? देखिए मातृत्व लाभ अधिनियम जो है आपको नाइनटीन सिक्सटी वन, उसमें देखेंगे आपको तो धारा पंद्रह, धारा पंद्रह के अंतर्गत जो है आपको सरकार के जो है अधिनियम के प्रावधानों को लागू करने के उद्देश्य से निरीक्षकों को जो है नियुक्त करने का अधिकार है, ठीक है। तो याद रखेंगे धारा पंद्रह। अब देखिए इसमें जो है कुछ समझने वाली है नहीं कि धारा पंद्रह में ही क्यों रखा गया है। बच्चों के किस उम्र तक माँ को अपने दैनिक कार्य के दौरान दो जो है नर्सिंग ब्रेक मिलेंगे, ठीक है, किस उम्र तक? तो देखिए यहाँ पे जो है पहला ऑप्शन तो दिख नहीं रहा है, विजिबिलिटी थोड़ा, चौबीस महीने है, अठारह महीने है, पंद्रह महीने, ठीक है। ऐसे में देखिए मैं ये आपको पीडीएफ अगर एज इट इज़ अभी का भी दे दूँ, आप यहाँ पढ़ नहीं पाएंगे, मेरे को यहाँ पे प्रॉब्लम हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आंसर हो जाएगा पंद्रह महीने, ठीक है।
आप देखेंगे जो मातृत्व लाभ जो है अधिनियम जो संशोधित किया गया था 2017 में, ठीक है, उसी में बताया गया है कि जब तक बच्चा जो है 15 महीने का नहीं हो जाता है तब तक माँ को जो है अपने दैनिक जो है कार्य में के दौरान दो जो है नर्सिंग ब्रेक का हकदार होती है वो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 15 देखिए क्या पूछा गया है। धारा 18 के अनुसार यदि कोई नियोक्ता मातृत्व अवकाश के दौरान काम से अनुपस्थित के दौरान उसके कारण किसी महिला को बर्खास्त या बर्खास्त करता है तो नियोक्ता को किस जो है सजा का सामना करना पड़ सकता है। देखिए मातृत्व लाभ अधिनियम 1961, ठीक है, ये सीधे आपको सिलेबस में मेंशन किया गया है। इसमें धारा जो है 18, ठीक है, धारा 18 की बात कर रहा है, तो उसमें ये आपको दिया गया है कि कोई भी नियोक्ता है, ठीक है, कोई भी आपका एम्प्लॉयर है, अगर अवकाश के दौरान काम से अनुपस्थित अगर होती है कोई भी महिला, या महिला जो है छुट्टी अगर लेती हैं देती हैं, बर्खास्त अगर उनको किया जाता है, तो ऐसे में जो नियोक्ता है उनको करवास दिया जाएगा, ठीक है। तो ऐसे में जो है 3 महीने या उससे अधिक या 1 वर्ष तक बढ़ाया जा सकता है, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। करवास के साथ वो दंडनीय भी होगा जो 3 से आपको कम नहीं होगा, ठीक है, यहाँ पे 3 महीने कम से कम उनको होगा ही, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर ट्वेंटी सॉरी सोलह। देखिए वर्ष जो है 1947 में औद्योगिक विवाद अधिनियम लागू होने से पहले किस अधिनियम से औद्योगिक विवादों पर ध्यान दिया जाता था? देखिए 1947 में लागू होने से पहले पूछा जा रहा है, ये व्यापार विवाद अधिनियम के अंतर्गत जो है इसको सॉल्व किया जाता था इस प्रॉब्लम के। अगला प्रश्न देखिए, समान जो है पारिश्रमिक अधिनियम किस वर्ष बनाया गया था? समान पारिश्रमिक अधिनियम ये जो बनाया गया था आपका 1976 में। समान पारिश्रमिक अधिनियम कब बनाया गया था? 1976 में। चलिए आगे देखते हैं। और समान पारिश्रमिक अधिनियम बनाने का क्या उद्देश्य था? मान लीजिए कोई पुरुष है, महिला है, उनको श्रमिक के लिए जो है समान कार्य के लिए आपको समान जो है वेतन देना है। अगला देखिए, निम्न में से कौन सा न्यूनतम मजदूरी अधिनियम के अंतर्गत नहीं आता है? ठीक है, न्यूनतम मजदूरी अधिनियम के अंतर्गत कौन नहीं आता है? कृषि है, निर्माण है, विनिर्माण है। देखिए चाहे कृषि हो आपका, निर्माण हो, विनिर्माण हो, ये सब जो है न्यूनतम मजदूरी अधिनियम के अंतर्गत ही सारा कुछ आता है, ठीक है। चाहे एग्रीकल्चर हो, कंस्ट्रक्शन हो, मैन्युफैक्चरिंग हो, सारा इसी के अंडर जो है मिनिमम वेज एक्ट के अंदर ही आपको वेजेज एक्ट के अंतर्गत कवर किया जाता है। यहाँ पे ऑप्शन क्या बन जाएगा? ऑप्शन डी। आगे देखिए प्रश्न 19 से निम्नलिखित में से किसे जो है औद्योगिक विवाद अधिनियम के तहत हड़ताल नहीं माना जाता है? औद्योगिक विवाद अधिनियम के तहत हड़ताल किसको नहीं माना जाता है पूछा जा रहा है। देखिए श्रमिकों के द्वारा अचानक वॉक आउट कर जाना, ठीक है, तो ये तो हड़ताल आपको माना जाएगा। अचानक वॉक आउट कर जाएं, जानबूझकर काम को धीमा कर दें, कर्मचारियों द्वारा विरोध में धरना, उपयुक्त सभी को स्ट्राइक माना जाता है।
तो सभी को स्ट्राइक यहाँ पे नहीं माना जाता है, ठीक है, सभी को स्ट्राइक नहीं माना जाता है, ऑप्शन डी ही आपका गलत हो जाएगा। अगला देखते हैं प्रश्न 20, निम्नलिखित में से कौन सा औद्योगिक विवाद अधिनियम के तहत श्रम न्यायालय के लिए उपबंध नहीं है? बर्खास्त कर्मचारियों की बहाली, श्रमिकों को मुआवजे का भुगतान, श्रमिकों को चेतावनी पत्र जारी करना, ये जो है आपको औद्योगिक विवाद अधिनियम के तहत श्रम न्यायालय के लिए उपबंध जो है ये नहीं है। अगला देखते हैं प्रश्न जो है 21, प्रारंभिक चरण में नियोक्ता और कर्मचारियों के बीच अगर मान लीजिए विवाद को हल करने के लिए निम्नलिखित में से कौन जिम्मेदार होता है? प्रारंभिक चरण में, ठीक है, एक नियोक्ता हो गया आपका और एक जो हो गया कर्मचारी, ठीक है, तो कौन जिम्मेदार होता है? श्रम न्यायालय है, ठीक है, औद्योगिक न्यायाधिकरण, सुलह अधिकारी, सुलह अधिकारी होता है, ठीक है, विवादों को हल करने के लिए ध्यान रखेंगे। अगला देखिए, अगला प्रश्न है आपको, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रकार का विवाद नहीं है जिसे एक औद्योगिक न्यायाधिकरण को भेजा जा सकता है? मजदूरी से संबंधित कोई विवाद है तो औद्योगिक न्यायाधिकरण को बिल्कुल भेजा जा सकता है। छटनी से संबंधित विवाद भी भेजा जा सकता है। चोरी से संबंधित अगर कोई विवाद है ये आपको औद्योगिक न्यायाधिकरण को नहीं भेजा जाता है, ठीक है। बाकी उपयुक्त सभी में से एक औद्योगिक न्यायाधिकरण के लिए भेजा जा सकता है, ये तो सही है, तो ऑप्शन यहाँ पे सी हो जाएगा, चूंकि यहाँ पूछा गया था नहीं भेजा जा सकता है। अगला देखिए, श्रम न्यायालय है जो और औद्योगिक न्यायाधिकरण का पीठासीन अधिकारी बनने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी योग्यता आवश्यक नहीं है? आपको जो है श्रम न्यायालय या औद्योगिक न्यायाधिकरण का क्या बनना है? पीठासीन अधिकारी बनना है, तो उसके लिए कौन सा योग्यता नहीं है ये पूछा गया है, ठीक है। देखिए, कानून की डिग्री बिल्कुल होनी चाहिए, आप पीठासीन अधिकारी बनने जा रहे हैं। श्रम कानून के क्षेत्र में आपका अनुभव भी होना चाहिए, एक न्यायाधीश के रूप में अनुभव भी होना चाहिए, उपयुक्त में से कोई नहीं, ठीक है। यहाँ पूछ रहा था आवश्यक नहीं है, ठीक है, तो देखेंगे किसके लिए पूछा जा रहा है आपको, औद्योगिक न्यायाधिकरण या पीठासीन अधिकारी बनने के लिए, श्रम न्यायालय या औद्योगिक न्यायाधिकरण का, अच्छा पीठासीन अधिकारी बनने का योग्यता कौन सा नहीं है पूछा गया है, ठीक है, योग्यता कौन सा नहीं है। देखिए, कानून में डिग्री, श्रम न्यायालय के क्षेत्र में अनुभव, न्यायाधीश के रूप में आपका अनुभव, ये सभी आवश्यक योग्यता होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या हो जाएगा, क्योंकि आपका सारा कुछ ही सही है, हाँ अच्छा ठीक है, चलिए ऑप्शन डी ही बनेगा, उपयुक्त में से कोई नहीं। मेरे को यहाँ पर लग रहा था उपयुक्त में से सभी दे रहा है, ठीक है, तो कोई गलत कैसे होगा, यहाँ पे ऑप्शन डी हो जाएगा। चलिए अगला देखिए, एक औद्योगिक अधिकरण है के लिए किसी विवाद में अधिनिर्णय देने का समय सीमा क्या होता है? इसके लिए छः महीना जो है सीमा होता है। औद्योगिक न्यायाधिकरण को जो है आईडीए के तहत छः महीने के भीतर एक विवाद का फैसला जो है हो जाना चाहिए, ठीक है, याद रखेंगे। अगला देखिए, कौन सा अधिनियम उन कर्मचारियों को लाभ प्रदान करता है जो बीमारी या चोट के कारण काम करने में असमर्थ है?
तो बीमारी या जो है आपको चोट के कारण जो काम करने में असमर्थ हैं उनको जो है कौन सा अधिनियम लाभ जो है प्रदान करने का काम करता है? ये आपको कर्मचारी राज्य जो है बीमा अधिनियम है, ठीक है, कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम, इसी के तहत उनको लाभ प्रदान किया जाता है। अगला देखिए प्रश्न 26, ये क्या पूछा गया आपको, देखिए कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम के संचालन के लिए कौन जिम्मेवार है? कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम के संचालन के लिए कौन जिम्मेवार है? तो इसके लिए केंद्र सरकार है, कोई शक नहीं है, ठीक है। यानी आपसे पूछा जा रहा था ईएसआईसी के बारे में। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 27, निम्नलिखित में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन आईएलओ का मूलभूत सिद्धांत नहीं है? ठीक है, यहाँ पे पूछ रहा है आपका आईएलओ का जो है, जो इंटरनेशनल आपका लेबर ऑर्गेनाइजेशन है, उसका जो है फंडामेंटल प्रिंसिपल कौन सा नहीं है, ये पूछा जा रहा है। ठीक है, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि अंग्रेजी वाले जो भी होंगे उनके लिए थोड़ा टर्म बोल दूँ, ठीक है, तो आप समझ सकें, बाकी पीडीएफ आप देख लेंगे, आपको समझ में आ जाएगा। तो देखिए इसका सिद्धांत कौन सा नहीं है? संघ का स्वतंत्रता, सामूहिक सौदेबाजी, मजबूर श्रम और बाल श्रम। तो देखिए बाल श्रम जो है अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के मूलभूत सिद्धांत में ये शामिल नहीं है, ठीक है, मूलभूत सिद्धांत में शामिल नहीं है, फंडामेंटल में इसको शामिल नहीं किया गया। उसमें आपको संघ की स्वतंत्रता की बात की गई है, सामूहिक सौदेबाजी, जबरन श्रम का उन्मूलन, बाल श्रम का उन्मूलन की बात की गई है, रोजगार में भेदभाव से उन्मूलन की बात की गई है, ये सब बात की गई है, लेकिन यहाँ पे बाल श्रम के लिए बात नहीं की गई, ऑप्शन डी बनेगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ईपीएफओ का कार्य है? ठीक है, ईपीएफओ का काम क्या है आपसे पूछा जा रहा है। स्वास्थ्य बीमा प्रदान करना है, जीवन बीमा, सेवानिवृत्त लाभ प्रदान करना, जो भी सेवा में कर्मचारी काम कर रहे हैं, ठीक है, तो उनको लाभ जो है प्रदान करना जब वो सेवा से उनका छुट्टी हो जाए, ठीक है, तो उस समय आपका ईपीएफओ जो है काम करता है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 29, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रकार का सेवानिवृत्त लाभ है जो कर्मचारी को उनके नियोक्ता द्वारा दिया जाता है? देखिए उनके नियोक्ता के द्वारा जो है कौन सा लाभ दिया जाता है, यही पूछा जा रहा है आपका। ये होता है ग्रेजुएटी, ये कौन देता है? नियोक्ता ही हमेशा देता है, ठीक है। आगे देखिए प्रश्न 30, निम्नलिखित में से कौन सा संस्थान या श्रम और रोजगार के क्षेत्र में अनुसंधान और प्रशिक्षण के लिए जिम्मेवार है? कौन सा इसमें संस्थान है जो श्रम और रोजगार के क्षेत्र में अनुसंधान और प्रशिक्षण के लिए जिम्मेवार है? क्या पूछा जा रहा है? तो देखिए भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान है, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी है, भारतीय प्रबंधन है, बीवी गिरी राष्ट्रीय श्रम संस्थान, ऑप्शन डी बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर 31 देखते हैं। देखिए क्या पूछा गया है यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य महानिदेशालय रोजगार का है? तो महानिदेशालय रोजगार का काम क्या है? व्यावसायिक प्रशिक्षण प्रदान करना। अगला प्रश्न देखिए, भारत में कर्मचारियों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सेवानिवृत्त लाभ अनिवार्य है?
निर्वित जो है वेतन है, स्वास्थ्य बीमा, ग्रेजुएटी, ठीक है, ऑप्शन यहाँ पे सी बन जाएगा। ग्रेजुएटी भुगतान अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में देखेंगे, यहाँ पे आपको ग्रेजुएटी एक अनिवार्य सेवानिवृत्ति लाभ है, ठीक है, उसमें यहाँ बताया गया है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा संगठन कर्मचारी भविष्य निधि और विविध प्रावधान अधिनियम उन्नीस सौ बावन को लागू करने के लिए जिम्मेवार है? तो इसके लिए कौन जिम्मेवार है आपको? कर्मचारी भविष्य निधि और विविध जो है प्रावधान अधिनियम उन्नीस सौ बावन, इसके लिए कौन संस्था जिम्मेवार है? कर्मचारी भविष्य निधि संगठन, यानी आपका EPFO. अगला देखिए, अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा संगठन भारत के नियोक्ताओं और कर्मचारियों के बीच विवादों को निपटाने के लिए जिम्मेवार है? देखिए, नियोक्ता और कर्मचारी के बीच विवाद हो जाए तो ऐसे में निपटाने के लिए कौन जिम्मेवार है? तो मध्यस्थता बोर्ड है इसके लिए, ठीक है। ये आपका औद्योगिक विवाद अधिनियम जो आपका 1947 है उसी के तहत इसको स्थापित किया गया है। निम्न में से कौन सा भारत में श्रम ब्यूरो का एक काम है? ठीक है, श्रम ब्यूरो का क्या काम है? श्रम कानूनों को लागू करना, सामाजिक सुरक्षा प्रदान करना, श्रम और रोजगार से संबंधित डेटा एकत्र करना और उसका विश्लेषण करना। ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी। आगे देखिए प्रश्न नंबर 36, इसमें जो है आपका फैक्चुअली क्वेश्चन है, तो ज़्यादा डिटेल हम यहाँ पे डिस्कशन आपको प्रोवाइड नहीं करेंगे। बाकी इसके लिए सेक्शन जो है अगर हम लोग देखेंगे तो वहाँ पे मैं डिटेल में इसके बारे में चर्चा कर दूंगा। नियोक्ताओं के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कर्मचारी भविष्य निधि ईपीएफओ का कार्य है? ठीक है, ईपीएफओ का कार्य कौन है? योग, योगदान एकत्र करना और जमा करना, बिल्कुल ये इसका क्या है, कलेक्ट करना, डिपॉजिट करना, कंट्रीब्यूट करना, ये सब क्या है आपको एम्प्लॉय जो है प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन का काम है। तो ऑप्शन यही सही हो जाएगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सैंतीस, स्वतंत्रता के बाद भारत के इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित में से किस औद्योगिक नीति को भारत का आर्थिक संविधान कहा गया है? ठीक है, भारत का आर्थिक संविधान जो है किस नीति को कहा गया था आपका? जो आपका औद्योगिक नीति था उन्नीस सौ छप्पन, ये यहाँ पे दिख नहीं रहा होगा, ये आपका उन्नीस सौ छप्पन औद्योगिक नीति जो है उन्नीस सौ छप्पन को जो है आपको बोला गया था भारत का आर्थिक संविधान। अगला देखिए, अब ये रट जाना है आपको बिल्कुल। औद्योगिक नीति उन्नीस सौ अड़तालीस के संदर्भ में निम्नलिखित कदमों पर विचार कीजिए और बताइए कि कौन सा यहाँ पे सही है। औद्योगिक नीति उन्नीस सौ अड़तालीस, देखिए पहला है यह एक मिश्रित आर्थिक मॉडल है, मिश्रित, ठीक है, तो आप सभी को पता है कि बिल्कुल जो है मिश्रित आर्थिक मॉडल है। परमाणु ऊर्जा के निजी क्षेत्र के लिए खोल दिया गया। देखिए इसमें तीन उद्योग शामिल थे, ठीक है, जिसमें केंद्र सरकार का एकाधिकार था, जैसे हथियार, गोला बारूद वगैरह परमाणु ऊर्जा से रिलेटेड, ठीक है, निजी क्षेत्र के लिए सब खोला नहीं गया था, ठीक है, ध्यान रखेंगे, ये तो गलत हो जाएगा। परमाणु ऊर्जा जो है इस पर केंद्र सरकार का एकाधिकार होता है, यहाँ पे केवल एक सही है, केवल एक सही है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा। प्रश्न जो है संख्या उनचालीस देखते हैं। अठारह सौ इक्यासी का पहला कारखाना अधिनियम निम्नलिखित में से किस कारण अधिनियमित किया गया था?
ठीक है, किस कारण अधिनियमित किया गया था बताइए? अठारह सौ इक्यासी का। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की मांग थी, ब्रिटेन के निर्माताओं के द्वारा लगातार दबाव हुआ था, ठीक है, और इसके द्वारा पहला जो है कारखाना अधिनियम लाया गया था, ठीक है। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा व्यावसायिक सुरक्षा, स्वास्थ्य और काम करने की स्थिति संहिता 2020 के प्रावधान है? ठीक है, तो देखिए पूछा गया यहाँ पे व्यावसायिक सुरक्षा, स्वास्थ्य और काम करने की स्थिति। तो यहाँ पे देखेंगे 2020 क्या क्या प्रावधान करता है। महिलाओं को जो है आपको, एक सेकेंड, ठीक है, हाँ, महिलाओं को जो है सुबह छः बजे से पहले और शाम को सात बजे के बाद भी काम पे लगाया जा सकता है उनकी सहमति से, ठीक है। तो ये संशोधन करके जो है बात रखा गया था, ऐसा हम लोग लगा सकते हैं, लेकिन उनकी सहमति लेके। बिल में अंतर्राज्यीय प्रवासी श्रमिकों के लिए विशेष प्रावधान है, ठीक है, अंतर्राज्यीय जो है प्रवासी श्रमिकों के लिए, ये बात भी क्या है आपको सही है, दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पे सही है। तो ऑप्शन क्या बनेगा, एक और दो दोनों, यानी ऑप्शन सी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा लेखांकन बाहरी उपयोगकर्ता के लिए वित्तीय डाटा के संग्रह, विश्लेषण और व्याख्या पर केंद्रित जो है? ये तो वित्तीय लेखांकन ही होता है, इसमें आपको वित्तीय डाटा का संग्रह किया जाता है, विश्लेषण किया जाता है और व्याख्या पे जो है सारा केंद्रित होता है। लेखांकन का कौन सा उद्देश्य वित्तीय जानकारी प्रदान कर, करना है, जिसका उपयोग संगठन के प्रदर्शन और वित्तीय स्थिति का मूल्यांकन के लिए किया जा सकता है। ये जो है प्रासंगिकता है। अगला देखिए, अगला प्रश्न है, प्रश्न जो है ट्वेंटी थ्री, सॉरी फोर्टी थ्री, कौन सा जो है लेखांकन सिद्धांत बताता है कि खर्चों को उसी अवधि में मान्यता दी जानी चाहिए जब राजस्व उत्पन्न करने में मदद मिली हो। ठीक है, ये जो है आपसे पूछा जा रहा है कौन सा लेखांकन का सिद्धांत है, तो ये कौन है आपका मैचिंग प्रिंसिपल है, यानी आपका मिलान सिद्धांत। अगला देखिए प्रश्न जो है फोर्टी फोर, निम्नलिखित में से कौन सा लेखांकन सिद्धांत कहता है कि किसी आपको व्यवसाय के वित्तीय विवरणों की उसकी आर्थिक वास्तविकता को प्रतिबंधित प्रतिबिंबित जो है करना चाहिए, न कि केवल उसके कानूनी रूप को। ये जो है आपको बोलता है व्यापार इकाई सिद्धांत। अगला देखिए, किस लेखांकन सिद्धांत के लिए आवश्यक है कि एक व्यवसाय को अपने हितधारकों के सभी प्रासंगिक वित्तीय जानकारी का खुलासा करना चाहिए, भले ही यह कानून द्वारा आवश्यक न हो। तो पिछला प्रश्न जो क्या था आपका, हम 43 नंबर क्वेश्चन छोड़ दिए थे क्या? 43, हाँ बिल्कुल सही है, 43 कर लिया लोग। 44, ठीक है, 44 जो है क्या पूछा गया था यहाँ पे आपसे कि कौन सा लेखांकन सिद्धांत कहता है कि किसी व्यवसाय के वित्तीय विवरण को उसकी आर्थिक वास्तविकता को प्रतिबिंबित करता चाहिए, न कि केवल उसके कानूनी रूप को। ठीक है, तो ये जो होता है आपका सबसेट जो है ओवर फॉर्म सिद्धांत। ठीक है, यहाँ पे आप करेक्ट कर लेंगे। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 45, इसमें हम लोग क्या देखे थे, लेखांकन सिद्धांत के बारे में यहाँ भी आपसे पूछा गया था कि एक व्यवसाय को अपने हितधारकों को अपने सभी प्रासंगिक वित्तीय जानकारी का खुलासा करना चाहिए, भले यह कानून द्वारा आवश्यक न हो। ठीक है, तो ये है आपका पूर्ण प्रति जो है प्रकटीकरण जो है सिद्धांत। ठीक है, आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 46, देखिए यहाँ पे क्या पूछा गया है 46 में, निम्नलिखित में से कौन सा लेखा परिपाटी मानता है कि एक जो है व्यवसाय निकट भविष्य के लिए काम जो है करना जारी रखेगा, निकट भविष्य के लिए काम करना जारी रखेगा। ये कौन है आपका? गोइंग जो है कर्सन सम्मेलन। ठीक है, ये क्वेश्चन शायद हम लोग ऑलरेडी डिस्कस किए थे पहले कभी। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा व्यवसाय छोटे लेन देन को अनदेखा करने की अनुमति देता है जिसका वित्तीय विवरणों पर कोई महत्वपूर्ण प्रभाव नहीं पड़ता है? तो ये आपका भौतिकता जो है सम्मेलन है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 48, निम्न में से कौन सा आपको समय में एक विशिष्ट बिंदु पे व्यवसाय की संपत्ति, देनदारियों और इक्विटी को दर्शाता है? ठीक है, ये इक्विटी है आपका, इक्विटी को दर्शाता है। तो ये आपको क्या होता है, ये आपका बैलेंस शीट होता है। बैलेंस शीट में देखेंगे आपको तो आपको एक विशिष्ट जो है समय विशिष्ट बिंदु पे व्यवसाय का संपत्ति, देनदारी और इक्विटी तीनों को दर्शाता है। अगला देखिए, यहाँ पे सूची एक को सूची दो से मिलान करना है और यहाँ पे आपको बताना है कौन सा सही होगा। ठीक है, चलिए अब आपको जो है विजुअल हो पा रहा होगा। देखिए पहला क्या है, शुद्ध संपत्ति। शुद्ध संपत्ति क्या होता है, व्यवसाय की संपत्ति और देनदारियों के बीच का अंतर होता है। तो ए का तो ऑप्शन तीन हो जाएगा। लाभ क्या होता है आपका, लाभ किस धन को हम लोग बोलते हैं, व्यवसाय में सभी खर्चों का भुगतान करने के बाद जो भी आपके पास शेष बच गया उसी को हम लोग लाभ बोलते हैं। तो यहाँ पे जो है ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, व्यवसाय की संपत्ति देनदारी, एक व्यवसाय द्वारा अपने लेनदारों को दी जाने वाली धन वह राशि जो एक व्यवसाय के मालिकों द्वारा बकाया होता है। यहाँ पे जो क्या बन जाएगा आपका, यहाँ पे बन जाएगा वह पैसा जो व्यवसाय के सभी खर्चों को भुगतान करने के बाद बचा हो। ठीक है, तो लाभ तो उसी को बोलेंगे ना, क्लियर है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए दे, जो है देनदारियाँ। ठीक है, देनदारी या देयता एक ही बात होता है, यानी लाइबिलिटीज। ये क्या था आपका, शुद्ध संपत्ति, इसको बोलते हैं नेट एसेट। ठीक है, याद रखेंगे, अंग्रेजी वाला देख ले। लाभ को सभी को पता ही है कि प्रॉफिट हो गया, और ये देनदारी यानी लाइबिलिटीज की बात की जा रही है।
ठीक है, लाइबिलिटीज़ की बात की जा रही है। लाइबिलिटीज़ क्या होता है आपका? ये व्यवसाय अपने जो है लेनदारों के लिए बकाया इसमें होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन आपका क्या बन जाएगा? ऑप्शन चार हो जाएगा। बाकी इक्विटी बचा लास्ट में, इक्विटी तो हो जाएगा यहाँ पे एक व्यवसाय द्वारा अपने लेनदारों को दी जाने वाली धनराशि। ठीक है, ये तीन हो जाएगा, व्यवसाय की संपत्तियों के देनदारियों के बीच अंतर। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए तीन दो चार तीन, तीन दो चार तीन जो है ऑप्शन, सॉरी तीन दो चार एक हो जाएगा ना। ठीक है, ये यहाँ पे गलती से मैं बता दिया था। वह राशि जो आपको एक व्यवसाय अपने मालिकों के लिए बकाया है, ठीक है, इसे हम क्या बोलते हैं? इक्विटी बोलते हैं। एक बार ध्यान से और सुन लेंगे। आपका शुद्ध संपत्ति क्या होता है? जो व्यवसाय की संपत्ति होती है और देनदारियों के बीच के अंतर को बोलते हैं शुद्ध संपत्ति, यानी नेट एसेट। डिफरेंस बिटवीन आपका business asset and liabilities. Profit क्या होता है? आपका वैसा धन जो किसी भी प्रकार के व्यवसाय में सभी खर्च को भुगतान करने के बाद आपके पास शेष बचा हो। देयता जो है लाइबिलिटीज क्या होता है? धन का एक राशि होता है जहां एक व्यवसाय अपने देनदारों के लिए बकाया है। इक्विटी क्या होता है? एक व्यवसाय जो है अपने मालिकों के लिए जो बकाया होता है इसे हम इक्विटी बोलते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पचास। देखिए क्या पूछा गया है, निम्न में से कौन सा स्रोत जो है दस्तावेज का एक उदाहरण है? ये बैलेंस शीट है, चालान है, आय विवरण है, परीक्षण जो है संतुलन है। तो चालान क्या है? एक आपका दस्तावेज जो है स्रोत का एक उदाहरण है। अगला देखिए प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा लेखांकन समीकरण है? लेखांकन का जो है समीकरण कौन सा है? एसेट्स का। एसेट्स आपको पता ही है कि एसेट्स क्या होता है। देखिए लेखांकन का समीकरण यहाँ पूछा है ना, ठीक है, हाँ। तो लेखांकन का समीकरण अगर देखेंगे यहाँ पे आप, तो संपत्ति क्या, एसेट्स क्या हो जाता है? देनदारी और इक्विटी, देनदारी प्लस इक्विटी। अभी हम लोग देखे भी थे एक मैचिंग जब किए थे, तो ऑप्शन यहाँ पे ये बनेगा। काल जो है क्रम क्रम के सभी व्यापारिक लेन देन को रिकॉर्ड करने के लिए किस पुस्तक का उपयोग जो है किया जाता है? लेन देन के लिए जो है जर्नल का उपयोग किया जाता है। ठीक है, जर्नल एक पुस्तक होता है जिसमें आपका बिल्कुल सीक्वेंस वाइज जो है सभी व्यवसायिक लेन देन का रिकॉर्ड जो है करने के लिए किया जाता है। अगला देखिए, डेबिट और क्रेडिट के नियम के पीछे क्या तर्क होता है? डेबिट और क्रेडिट, देखिए डेबिट जो है आपका बात करेंगे तो डेबिट संपत्ति और व्यय को जो है आपका यहाँ पे संपत्ति है, ठीक है, संपत्ति है। डेबिट संपत्ति और व्यय को कम करते हैं और देनदारियों और राजस्व में वृद्धि करते हैं। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा जो है आपका लेखा पुस्तक का उपयोग सभी नगद जो है लेन देन के रिकॉर्ड करने के लिए किया जाता है? कौन सा लेखा पुस्तक का उपयोग सभी नगद लेन देन के रिकॉर्ड के लिए जो है आपको प्रयोग किया जाता है? तो ये जो किया जाता है कैश बुक। ठीक है, अगला देखिए, क्रेडिट पे माल की बिक्री को रिकॉर्ड करने के लिए किस खाते का उपयोग किया जाता है? संपत्ति खाता, देयता खाता का उपयोग हम लोग करते नहीं है।
इक्विटी खाता, राजस्व खाता, इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा राजस्व खाते का उदाहरण है? राजस्व खाता का कौन उदाहरण है पूछा जा रहा है। देय खाता है, प्राप्त खाता है, किराया है, बिक्री हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा लेखांकन त्रुटि का उदाहरण है? लेखांकन त्रुटि पूछा जा रहा है, तो देखिए गलत खाते में लेन देन रिकॉर्ड कर लेना, बिल्कुल बात सही है। अगर गलत खाते में लेन देन रिकॉर्ड करें तो ये भी त्रुटि ही कहलाएगा, लेखांकन त्रुटि। गलत राशि के साथ लेन देन रिकॉर्ड कर लेना, ये भी सही हो जाएगा। रिकॉर्ड की लेन देन को जो है छोड़ देना, ये सारा कुछ हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला देखिए, अगला पूछा गया आपको, एक ट्रायल बैलेंस तैयार किया जाता है। ट्रायल बैलेंस, ये है आपका ट्रायल, ठीक है, ट्रायल बैलेंस के बारे में पूछा जा रहा है। तो ट्रायल बैलेंस आपको तैयार किया जाता है वित्तीय विवरणों से पहले हम लोग तैयार करते हैं, ठीक है। अगला देखिए, उंचत जो है खाते का उद्देश्य क्या होता है? उंचत, तो इसका उद्देश्य क्या होता है? अस्थायी रूप से एक संतुलन बनाए रखे जब तक कि इसे ठीक से वर्गीकृत जो है नहीं किया जा सकता है। अगला देखिए, ट्रायल बैलेंस की भूमिका क्या होती है? तो यह सुनिश्चित करने के लिए कि डेबिट समान क्रेडिट है कि नहीं, ठीक है, ऑप्शन ए ही हो जाएगा। आगे देखिए 61, निम्नलिखित में से कौन सा क्षतिपूर्ति त्रुटि का उदाहरण है? देखिए क्षतिपूर्ति त्रुटि का उदाहरण कौन है? गलत खाते में लेन देन रिकॉर्ड कर लेना, गलत राशि के साथ लेन देन रिकॉर्ड करना, एक खाते में एक त्रुटि और दूसरे खाते में एक समान के लेकिन विपरीत त्रुटि करना, यही क्या हो जाता है आपका क्षतिपूर्ति त्रुटि का उदाहरण है। अगला देखिए प्रश्न जो है 62, निम्नलिखित में से कौन सा बिल ऑफ एक्सचेंज का एक पक्ष नहीं है? बिल ऑफ एक्सचेंज का दराज, भुगतानकर्ता, एडोसर, दराज का बैंक, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। दराज आखिर क्या होता है आपको? दराज किसको बोलते हैं? ठीक है, मान लीजिए जो कोई भी व्यक्ति है वो बिल बनाता है और उसको जारी भी करता है, उसको हम दराज बोलते हैं, ठीक है, याद रखेंगे। ये भुगतानकर्ता हो गया या प्राप्तकर्ता हो गया, जो व्यक्ति जिसे हम लोग बिल देते हैं, ठीक है। आपका एडोसर क्या होता है? उस व्यक्ति को हम लोग बोलते हैं जो अन्य व्यक्ति को भुगतान प्राप्त करने के लिए अधिकार जो है हस्तांतरित कर देता है, उसको एडोसर बोलते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे ऑप्शन डी बन जाएगा। आगे देखिए, एक बिल ऑफ एक्सचेंज को उसकी परिपक्वता से पहले नगद में बदलने की प्रक्रिया को कहा जाता है, इसको हम लोग छूट बोलते हैं। एक बिल ऑफ एक्सचेंज के उसकी परिपक्वता से पहले, परिपक्वता से पहले अगर किया जाएगा तो इसे हम जो है आपको छूट बोलेंगे। बिल ऑफ एक्सचेंज और जो है आपको प्रॉमिसरी नोट में क्या अंतर होता है?
देखिए, एक बिल ऑफ एक्सचेंज में तीन पक्ष को शामिल होते हैं, जबकि एक प्रोमिसरी नोट में दो पक्ष शामिल किया जाता है, ठीक है। बिल ऑफ एक्सचेंज में देखेंगे तो एक आपका लिखित जो है ये आपका होता है, और इसमें देखेंगे तो इसमें जो है तीन पक्ष को शामिल किया जाता है, ठीक है। एक इसमें आपका हो जाता है दराजकर्ता हो जाता है, अब दराजकर्ता अभी मैं आपको बताया, एक आपका दूसरा व्यक्ति जो है देरी वाला हो जाता है, और तीसरा व्यक्ति इसमें प्राप्तकर्ता हो जाता है, ठीक है। जबकि आप देखेंगे परमिसरी जो है नोट में तो एक व्यक्ति निर्माता होता है इसमें और दूसरा जो है प्राप्तकर्ता होता है। अगला प्रश्न देखिए 65, विनिमय बिल का जो है अनअदारण किया जा सकता है यदि विनिमय बिल का आदानकर्ता भुगतान करने के आदेश को स्वीकार नहीं करता है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन ही बन जाएगा। आगे देखिए, जो बिल ऑफ एक्सचेंज है इसी के बारे में आपसे यहाँ पे प्रश्न हो रहा था। 66 देखिए, कौन सी संस्था जो है भारत में लेखांकन मानक निर्धारित करती है? कौन सी संस्था है? ये आपका इंस्टीट्यूट ऑफ जो है चार्टर अकाउंटेंट्स ऑफ इंडिया, ठीक है, यानी आपका ICAI, इन्हीं के द्वारा जो है निर्धारित किया जाता है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन जो है शेयर आधारित भुगतानों के लिए लेखांकन से संबंधित है? तो ये लेखा मानक 10 है, लेखा मानक 11, लेखा मानक 12, ठीक है। ये जो है लेखा मानक 12 आपको कर्मचारी शेयर आधारित भुगतानों के लिए लेखांकन पर जो है मार्गदर्शन प्रदान करने का काम करता है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से आपका कौन सा शेयर जो है पूंजी का प्रकार नहीं है? कौन सा शेयर पूंजी का प्रकार नहीं, ये आपसे पूछा गया है। इक्विटी शेयर है, वरीयता शेयर है, प्रत्यय शेयर है, ये तो आपको शेयर के प्रकार ही हो जाएंगे। यहाँ पे डिवेचर, ठीक है, यही ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। डिवेचर जो है कंपनी द्वारा लंबी अवधि के लिए उधार का एक रूप होता है, ये आपको शेयर का प्रकार नहीं हो जाएगा। जो है इन्वेंट्री वैल्यूएशन की कौन सी विधि मानती है कि पहले खरीदे गए सामान पहले बेचे गए सामान है, ठीक है। तो ये जो है आपको फीफो, ठीक है, फीफो का मतलब क्या होता है आपका फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, ठीक है। फीफो होता है प्रिंसिपल, एक होता है LIFO, last in first out, ठीक है, फीफो ये हो जाता है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किसका उपयोग तब किया जाता है जब एक निवेशक का निवेशिता पे महत्वपूर्ण प्रभाव होता है? लागत विधि पे, इक्विटी विधि पे। अगला प्रश्न देखते हैं 71, बोनस शेयर जारी करने का उद्देश्य क्या होता है? आंतरिक पूंजी जुटाने के लिए, शेयर धारकों को पुरस्कृत करने के लिए, बोनस शेयर इसी के लिए जारी किया जाएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा शेयरों के बायोबैंक का उद्देश्य है? बकाया शेयरों की संख्या बढ़ाने के लिए, बकाया शेयरों की संख्या कम करने के लिए। ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा आपका संबंधित पार्टी लेन देन है? कंपनी के एक निदेशक को ऋण, ठीक है। यहाँ पे पूछा था कि कौन सा संबंधित पार्टी लेन देन है, कंपनी का एक निदेशक को ऋण हो जाएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा अंतिम खाते का हिस्सा नहीं है? अंतिम खाते का हिस्सा कौन सा नहीं है, आपसे पूछा गया है।
देखिए यहाँ पे ट्रेडिंग है, लाभ और हानि खाता है, ट्रेडिंग खाता हो गया, बैलेंस शीट हो गया, बिक्री खाता। आपसे यहाँ पे क्या पूछा गया था? अंतिम खाते का कौन सा हिस्सा नहीं है? ये बिक्री खाता जो है इसका हिस्सा आपको नहीं है। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा जो है वस्तुएं लाभ और हानि खाते में शामिल नहीं है? लाभ और हानि खाते में शामिल नहीं है तो मजदूरी हो गया, किराया, पूंजी और ब्याज, यहाँ पे पूंजी हो जाएगा। अगला देखते हैं प्रश्न आपका 76। देखिए बैलेंस शीट क्या दर्शाती है पूछा जा रहा है। बैलेंस शीट किसी विशेष समय में व्यवसाय की वित्तीय स्थिति, ठीक है, बैलेंस शीट यही बताती है किसी विशेष समय में व्यवसाय की क्या वित्तीय स्थिति है, आपको बैलेंस शीट से पता चल जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा अनुपात का प्रकार नहीं है? देखिए यहाँ पे तरलता अनुपात है, आपका सल्वेंसी अनुपात है, दक्षता अनुपात है, बाजार अनुपात, ठीक है, ऑप्शन क्या बनेगा? डी। अगला देखिए प्रश्न 78, वर्तमान अनुपात की गणना इस प्रकार की जाती है, वर्तमान संपत्ति डिवाइड बाई वर्तमान देनदारी, ठीक है, याद रखेंगे। अगला देखिए प्रश्न नंबर 79, ऋण से इक्विटी अनुपात का उपाय, इक्विटी के लिए दीर्घकालीन ऋण का अनुपात, ठीक है, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। अगला देखिए निवेश पर रिटर्न की गणना इस प्रकार की जाती है, कैसे हम लोग करते हैं? शुद्ध लाभ डिवाइड इक्विटी, रिटर्न की जो है बात की जा रही है। आगे देखिए प्रश्न जो है 81, निम्नलिखित में से कौन सा अनुपात कंपनी के अल्पकालीन देनदारियों को पूरा करने की क्षमता को मापता है? ऋण से इक्विटी अनुपात, त्वरित अनुपात, ऑप्शन बी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा अनुपात कंपनी की दीर्घकालीन देनदारियों को पूरा करने की क्षमता को मापता है? दीर्घकालीन, ठीक है, ये जो है आपको ऋण से इक्विटी का अनुपात, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला देखिए अंचल संपत्ति, अचल संपत्ति का सकल वही मूल्य क्या होता है? तो ये क्या हो जाएगा? ऐतिहासिक लागत, ठीक है, ये आपको क्या पूछा है? अचल संपत्ति का आपको, ठीक है, हाँ, ऐतिहासिक लागत ही हो जाएगा। अगला देखिए प्रश्न 84, बीमा कंपनी के प्राप्त जीवन जो है बीमा प्रीमियम को इस प्रकार वर्गीकृत किया जाना चाहिए। तो इससे पहले क्या प्रश्न था? ठीक है, 82 था, 82 हम लोग किए थे, ठीक है, 82 किए थे, 83 भी हो गया, 84 बीमा कंपनी से प्राप्त जीवन बीमा प्रीमियम को इस प्रकार वर्गीकृत किया जाना चाहिए। कैसे वर्गीकृत किया जाना चाहिए? उपार्जित संपत्ति जो है, उपार्जित देयता, प्रीपेड खर्च, अनार्जित जो है राजस्व। आगे देखिए विक्रय वही एक अभिलेख है। विक्रय वही कैसा अभिलेख है? माल के केवल जो है नगद बिक्री, केवल संपत्ति की बिक्री, माल की केवल क्रेडिट बिक्री, सभी बिक्री, ठीक है, सभी बिक्री में हो जाएगा। आगे देखिए 86, 86 में क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा गैर लाभकारी संगठन के नगद और बैंक लेन देन का सारांश है? ये प्राप्ति और भुगतान खाता हो जाएगा। आगे देखिए 87, 87 में क्या पूछा गया है, आय और व्यय खाते द्वारा प्रकट किए गए अधिशेष या घाटे को स्थानांतरित किया जाता है, ये जो है आपका पूंजी निधि से। अगला देखिए, पूंजीगत व्यय के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है आपको बताना है। ठीक है, तो पूंजीगत व्यय के बारे में भविष्य के लाभ को बनाता है, अचल संपत्तियों का अधिग्रहण करने के लिए खर्च किया जाता है, मौजूदा अचल संपत्तियों के आर्थिक जीवन को बढ़ाता है, बढ़ाने के लिए खर्च किया जाता है, व्यवसाय के लाभ को कम करना। ठीक है, पूंजीगत व्यय के बारे में पूछा था सही नहीं है, तो व्यवसाय के लाभ को कम करना ये इसमें गलत हो जाएगा। आगे देखिए क्वेश्चन 89, एक कंपनी को अपने भवन की पेंटिंग पे बीस हज़ार रुपये खर्च किए हैं, तो इसे इस प्रकार दर्ज किया जाना चाहिए, कैसा जो है खर्च होगा ये, ये आपको स्थगित राजस्व जो है व्यय हो जाएगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 90, निम्नलिखित में से कौन सा भंडार तुलन पत्र में प्रकट नहीं होता है? तो यहाँ पे हो जाएगा गुप्त रिजर्व। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 91, सुकन्या जो है समृद्धि योजना संबंध में निम्नलिखित कथनों विचार कीजिए, बताइए कौन सा इसमें सही है। ठीक है, पूरा प्रश्न नहीं दिख रहा होगा, अब दिख रहा होगा। ठीक है, सुकन्या समृद्धि योजना इसी के बारे में पूछा गया है। यह बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के तहत शुरू की गई बालिकाओं के लिए छोटी जमा योजना है, तो ये बात क्या है आपको सही है। यह सिर्फ 18 साल की उम्र तक के लड़कियों के लिए है, तो दूसरा स्टेटमेंट क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे गलत होगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए क्या दिया है, यह योजना पीपीएफ की तुलना में अधिक ब्याज प्रदान करता है, 1 और 3 आपका सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला क्या पूछा गया है, हाल ही में समाचारों में देखा गया है डार्क पैटर्न, जिसे भ्रामक पैटर्न के रूप में भी जाना जाता है, ये किस क्षेत्र से आपको संबंधित है? ये साइबर सुरक्षा से है डार्क पैटर्न। अगला देखिए, निम्नलिखित मदों में से कौन सा समूह भारत के विदेशी मुद्रा भंडार में शामिल है? ठीक है, यहाँ पे है शामिल। ठीक है, तो इसमें देखेंगे तो विदेशी मुद्रा संपत्ति आरबीआई द्वारा आपका एसडीआर के सोने की होल्डिंग। अगला देखिए, वित्तीय जो है स्थिरता रिपोर्ट किस संगठन मंत्रालय द्वारा आपको प्रकाशित की जाती है? ये भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा। अगला देखिए 95 पूछा गया है यहाँ पे, प्रसाद योजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। प्रसाद योजना उपरोक्त में से कौन सा कथन आपको सही है? यह योजना सांस्कृतिक मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया प्रसाद योजना। पहला स्टेटमेंट तो क्या है आपको सही नहीं है। ठीक है, यह आपको पर्यटन जो है मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया था। इसका उद्देश्य है देश में तीर्थ और विरासत पर्यटक स्थलों को एकीकृत बुनियादी ढांचा विकसित करना। तो दूसरा स्टेटमेंट क्या है आपको, ये इसमें सही है, तो यहाँ केवल दो बनेगा। अगला देखिए 96, समर्थ योजना, समर्थ के बारे में पूछा जा रहा है। ठीक है, देखिए तो समर्थ योजना किससे संबंधित है? ये आपको पता ही है, कपड़ा से। इसके बारे में हम लोग बात किए थे पिछले जो है टेस्ट में। अक्सर खबरों में रहने वाला इनपुट टैक्स क्रेडिट शब्द किससे संबंधित है? इनपुट टैक्स क्रेडिट ये माल और जो है सेवा कर है। अगला देखिए, medical termination of pregnancy act के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और बताइए कि इसमें कौन सा आपको सही है। Medical termination of pregnancy act, पहला देखिए, यह 20 सप्ताह तक गर्भपात और असाधारण स्थिति में 24 सप्ताह तक अनुमति देता है। ये बात क्या है आपको सही है। अधिनियम के तहत विवाहित और अविवाहित दोनों महिलाओं के लिए गर्भपात की अनुमति देता है, दोनों ही सही है। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या बनेगा आपका, एक और दो दोनों, एक और दो दोनों, यानी ऑप्शन सी। 98 हो गया। 99 देखिए, अगला है उत्सर्जन अंतराल रिपोर्टर, ठीक है, उत्सर्जन जो है गैप रिपोर्ट के बारे में पूछा जा रहा है। निम्नलिखित में से किस संगठन द्वारा जारी किया जाता है? ये आपका संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के द्वारा। अगला देखिए, महात्मा गांधी राष्ट्रीय रोजगार गारंटी योजना यानी मनरेगा के बारे में निम्नलिखित कथनों विचार कीजिए और यहाँ बताइए कि आपका कौन सा स्टेटमेंट सही है। ठीक है, प्रश्न आपका संख्या 100 है। ठीक है, चलिए इसको जूम इन कर लेते हैं थोड़ा, अब दिख रहा होगा आपको। तो मनरेगा के बारे में आपको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला देखिए, यह केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय के तहत एक केंद्रीय क्षेत्र की योजना है। पहला ही आपको क्या हो गया, गलत हो गया। ठीक है, ये आपका जो केंद्रीय ग्रामीण मंत्रालय के तहत एक केंद्र प्रायोजित जो है आपका योजना है। ठीक है, ये क्या है आपका मनरेगा ही ना है। ठीक है, चलिए दूसरा क्या है यहाँ पे, इसका उद्देश्य है कि ग्रामीण क्षेत्रों में एक वित्तीय वर्ष में कम से कम 100 दिन की गारंटीकृत योजना रोजगार देना और प्रत्येक परिवार को प्रदान करके आजीविका सुरक्षा को बढ़ाना, जिससे व्यस्त सदस्य जो है अकुशल शारीरिक कार्य के लिए स्वेच्छा से काम करते रहें। ठीक है, दूसरा स्टेटमेंट तो क्या है आपको सही है। ठीक है, यहाँ पे पहला स्टेटमेंट भी तो सही होना चाहिए, केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय के तहत ही केंद्रीय क्षेत्र का योजना है। ठीक है, देखिए पहला आपको गलत है। ठीक है, ये जो है आपका केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय के तहत ये नरेगा है। ठीक है, आगे देखिए, तो यहाँ पे जो है सही केवल जो है आपका दो हो जाएगा। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन पूछा गया आपका क्वेश्चन नंबर 101, I N S O V S C के संबंध में निम्नलिखित कथनों विचार कीजिए। ठीक है, यहाँ पे आपको बताना है I N जो है सी ओ वी ए सी सी, इसी के बारे में आपको बताना है। तो देखिए यह कोविड के लिए प्राथमिक जो है दो खुराक शेड्यूल के लिए आपका अनुमोदन प्राप्त करने वाला दुनिया का पहला इंट्रानेजल वैक्सीन था, ये सही है। देखिए किसके बारे में पूछा जा रहा है आपको, I N, चलिए मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, वहाँ पे क्लियर दिख नहीं रहा है, I N C O V A C C, ये पहला स्टेटमेंट सही है। ये सीरम इंस्टीट्यूट के द्वारा भारत में स्वदेशी रूप से विकसित किया गया था। दूसरा आपको क्या हो गया, ये गलत हो गया, ठीक है, सीरम इंस्टीट्यूट के द्वारा ये नहीं किया गया था, ये भारत जो है बायोटेक इंटरनेशनल लिमिटेड। तो केवल एक सही है, केवल एक सही है, तो ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। अगला देखिए प्रश्न 102, यहाँ पे देखिए क्या पूछा गया आपसे, किसी को पीछे नहीं छोड़ने का सिद्धांत है निम्नलिखित में किससे संबंधित है? सतत विकास लक्ष्य ही है। आगे देखिए आपका नासिर झील निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? नासिर झील ये जो है कहाँ पे आपको मिस्र में है। ये दुनिया का जो है सबसे बड़ी कृत्रिम झील में से एक है आपको नासिर। और मिस्र के राष्ट्रपति थे आपके गमाल अब्दुल नासिर, इन्हीं के नाम पे इसका नाम रखा गया। हाल ही में खबरों में रहा आईएनएस बागीर। आईएनएस बागीर जो है क्या है, ये आपको जो है पनडुब्बी है, आप सभी को पता ही है। आदि महोत्सव किस जो है मंत्रालय के द्वारा आयोजित किया गया था? आदि महोत्सव, ठीक है, तो आदि महोत्सव यानी आदिवासियों के लिए जो महोत्सव, ठीक है, ये आप सभी को पता है जनजातीय मामले के मंत्रालय के द्वारा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 106, इस श्रम पोर्टल के संबंध में निम्नलिखित कथनों विचार कीजिए और बताइए कि इसमें कौन सा आपको सही है। यह असंगठित प्रवासी श्रमिकों का यूनिवर्सल खाता संख्या प्रदान करता है। यह असंगठित श्रमिकों को सामाजिक सुरक्षा आपको कल्याणकारी योजना का लाभ देता है। यह श्रम और रोजगार मंत्रालय का पहल है। इसमें पूछा गया कौन सा सही है, इसमें तो तीनों ही सही है। आगे देखिए प्रश्न 107, ये पूछा गया आपको केंद्रीय जो है बजट 2023-24 में एक जो है मिष्टी योजना की घोषणा की गई थी। देखिए क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, हम लोग डिस्कशन इसका कर लिए हैं। योजना का जो है उद्देश्य क्या है ये पूछा गया है। तो देखिए मैंग्रोव का वृक्षारोपण, वृक्षारोपण करना, ठीक है, मैंग्रोव का। अगला देखिए निम्नलिखित जो है राष्ट्रों में से कौन संयुक्त व्यापक कार्य योजना का हिस्सा है? तो यहाँ पे देखेंगे चीन, फ्रांस, संयुक्त राज्य अमेरिका दिया है और क्या दिया है, ईरान, ठीक है। इनमें अगर देखेंगे तो यहाँ पे चीन तो होगा ही, अमेरिका भी होगा और आपका ये ईरान भी हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन यहाँ पे क्या बन जाएगा, डी। आगे देखिए अगला है, थोड़ा सा ब्लर है, मैं पढ़ देता हूँ ऐसे, मेरे को भी ऐसे प्रॉब्लम हो रहा है। The initiative on critical and emerging जो है टेक्नोलॉजी, यही लिखा हुआ है आपका द इनिशिएटिव, ठीक है, on critical and emerging technology, जो हाल ही में खबरों में रही, भारत द्वारा हस्तांतरित एक समझौता है, ये यूएसए के द्वारा, ठीक है।
आगे देखते हैं प्रश्न 110, सिकल सेल एनीमिया के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सिकल सेल एनीमिया केंद्रीय बजट 23-24 में 2047 तक आपका एससीए को खत्म करने के लिए केंद्र प्रायोजित एक इलाके इरादे से घोषणा किया गया है, ठीक है। आगे देखिए और भी स्टेटमेंट है इसमें। तो बात पहला तो सही था, एससीए एक अनुवांशिक विकार है। एससीए के साथ अनुमति जन्मों के मामले में भारत दूसरी सबसे बुरी तरह से प्रभावित है। तीनों ही स्टेटमेंट क्या है यहाँ पे सही है। एससीए यानी सिकल सेल एनीमिया के बारे में पूछा जा रहा है, ठीक है, तीनों सही है तो ऑप्शन डी होगा। प्रश्न देखिए 111, अगला है आपका यूडीएफ का, यूडीएफ का पूर्ण रूप से क्या है जिसे केंद्रीय जो है 2000, केंद्रीय बजट 2023-24 के अनुसार स्थापित किया गया है। शहरी आधारभूत संरचना विकास निधि, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर कितना था, 111 112। निम्नलिखित में से कौन सा खनिज जो है पीजो इलेक्ट्रिक प्रभाव का सबसे अच्छा प्रदर्शक है? तो पीजो इलेक्ट्रिक के बारे में पूछा गया है। देखिए पीजो इलेक्ट्रिक, तो ये जो हो जाएगा क्वार्ट्ज, ठीक है, जो साइंस पढ़े होंगे उनको पता चल रहा होगा। देखिए इसरो ने हाल ही में 36 वन वेब उपग्रहों को कक्षा में स्थापित किया। वन वेब मिशन का उद्देश्य जो है आखिर क्या है ये बताना है। तो अंतरिक्ष आधारित इंटरनेट जो है सेवा प्रदाता। आगे देखिए प्रश्न 114, भारत सरकार ने नी क्षय पोर्टल जो है का उद्देश्य किस बीमारी को जो है लक्षित करना है? तो ये भी हम लोग देखे थे शायद, ये क्षय रोग है। अगला देखिए युविका जो है कार्यक्रम किसके द्वारा कार्यान्वित जो है किया जा रहा है? ये जो है आपको इसरो के द्वारा। आगे देखिए इको सेंसिटिव जोन जो है ई एस जेड के बारे में बताना है, दो कथन दिया है, कौन सा इसमें सही है ये आपको बताना है, ठीक है। देखिए पहला है कि पर्यावरण जो है संवेदनशील क्षेत्र, संरक्षित क्षेत्रों, राष्ट्रीय उद्यान और वन जीव जो है अभयारण्य के आसपास, बिल्कुल सही है। इस क्षेत्र में खनन और जो है पर्यटन दोनों प्रतिबंधित होता है। ई एस जेड में जो है आपका इकोनॉमिक जो है आपको सेंसिटिव जोन की बात हो रही है, इसमें जो है आपको खनन पर्यटन दोनों प्रतिबंधित भी रहता है। पहला सही है, दूसरा भी सही है, तो ऑप्शन क्या बनेगा आपका यहाँ पे सी। आगे देखिए हाल ही में खबरों में रहा आपका ऑपरेशन कावेरी, ठीक है, निम्नलिखित में से किस देश से संबंधित है ऑपरेशन कावेरी? ये जो है आपको भारत यूक्रेन हो गया, भारत वियतनाम ये तो नहीं होगा, भारत और सूडान, ऑप्शन सी हो जाएगा। 118 देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा देश जो है आपका शंघाई सहयोग संगठन का सदस्य है? शंघाई, तो भारत और पाकिस्तान हो जाएगा आपको। आप सभी को पता है किसके बारे में पूछा जा रहा है यहाँ पे, एससीओ के बारे में, ठीक है।
आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा जो है देश गोल्डन जो है क्रिसेंट क्षेत्र का हिस्सा है? यहाँ पे तीन ऑप्शन दिया गया है, आपसे पूछा जा रहा है कौन सा है। यहाँ पे देखिए पाकिस्तान तो है और अफगानिस्तान भी है इसमें, तो ऑप्शन क्या बनेगा यहाँ पे आपका? सी बनेगा, ऑप्शन सी बनेगा, ऑप्शन सी। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय जो है बिग कैट अलायंस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों विचार कीजिए, बताइए कि इसमें कौन सा आपको सही है। यह 2023 में भारत द्वारा शुरू किया गया एक वैश्विक गठबंधन है, ये जो है आपको बिल्कुल क्या है आपको सही है। यह केवल लुप्त प्राय बाघ और शेरों के संरक्षण के लिए गठबंधन है, ऐसा कुछ नहीं है। दूसरा यहाँ पे क्या है स्टेटमेंट आपका गलत हो जाएगा, तो दूसरा यहाँ पे गलत, पहला सही हो जाएगा। इस तरह से 120 प्रश्न फिर देखिए इस टेस्ट में जो था आपका जो था क्वेश्चन वो आपका अकाउंट वगैरह, लेबर लॉ वगैरह सबसे रिलेटेड यहाँ पे क्वेश्चन जो है पूछा गया था। लास्ट में यहाँ पे करंट अफेयर था, तो फैक्चुअली कहानी थी, ठीक है। बाकी चलिए अब आगे हम लोग टेस्ट नंबर इसका एट देखेंगे। आप लोग लेक्चर को अधिक से अधिक शेयर कर लें और चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लें। बहुत सारे लोग क्या है कि लेक्चर को क्या करते हैं, देखते हैं बट जो है सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो आप सभी सब्सक्राइब कर सकते हैं, आपको आगे भी बेहतरीन बेहतरीन लेक्चर जो है यहाँ पे उपलब्ध कराया जाएगा। बाकी जो आपका कोई फीडबैक होगा तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेंगे, हम उसका ध्यान रखेंगे आपके फीडबैक का, ठीक है। जैसे बहुत सारे लोग का कमेंट था यहाँ पे कि सब्जेक्ट वाइज जो है यहाँ पे आपको काम किया जाए तो करेंगे हम लोग जल्दी, ठीक है। बाकी जैसे मैं आपको बताया हूँ एक टेस्ट मैं डेली आपको प्रोवाइड करूँगा, ठीक है। जल्द ही आपको मैं एक ग्रुप जो है क्रिएट कर दूंगा, एक टेस्ट आपको डेली यहाँ पे प्रोवाइड करूँगा। मैं तो एक टेस्ट यहाँ पे एटलीस्ट आपको कराऊंगा ही, और एक टेस्ट आपको प्रोवाइड करूँगा जहाँ आप खुद उसको सॉल्व करेंगे। चलिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।